जीतन राम मांझी ये नाम सुनते ही आपको अचानक से वो सारी बातें याद आ जाएंगी जो 2014 से शुरू हुई थी, 2013 से शुरू हुई थी और 2017 से शुरू हुई थी। आपको याद होगा कि 2013 में जब नीतीश कुमार बाहर आए थे एनडीए से, तो उनकी तैयारियों में जीतन राम मांझी का एक बड़ा योगदान था, क्योंकि उनके वोट बैंक पर नीतीश कुमार पूरी तरह से आश्रित होते थे। नीतीश कुमार के पास अपना जो वोट बैंक था, उसके साथ साथ जीतन राम मांझी भी उनके एक मज, मजबूत भागीदार थे, बड़ी मजबूती से उनके साथ चल रहे थे। उसी का इनाम 2014 में नीतीश कुमार जब लोकसभा चुनाव में नैतिकता के आधार पर मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा देकर जीतन राम मांझी को बिठाए, तो बहुत सारी बातें बदलने लगी। कहा यह जाने लगा कि नीतीश कुमार जैसा त्यागी पुरुष नहीं होगा, कोई सत्ता भी किसी को देता है। आज उसी बात की चर्चा फिर से होती है कि क्या नीतीश कुमार तेजस्वी यादव को सत्ता दे देंगे। लेकिन 2014 में जब सत्ता दिया नीतीश कुमार ने, उसके बाद एक साल भी नहीं हुए और 11 महीने में ही जीतन राम मांझी से कुर्सी खाली करवा दी। इन सारी बातों को लेकर के चर्चाएं अक्सर होती हैं, लेकिन उसके बाद भी नीतीश कुमार और जीतन राम मांझी के बीच कई तलखियां रही। दोनों एक दूसरे के विरोध में 2015 का चुनाव लड़े, लेकिन फिर 2017 में जब नीतीश कुमार वापसी कर गए एनडीए में, तो जीतन राम मांझी को यह बर्दाश्त नहीं हुआ और भागे भागे वो एनडीए छोड़कर महागठबंधन की तरफ आए। महागठबंधन में आने का उनको इनाम भी मिला और लालू प्रसाद ने उनके पुत्र को एमएलसी बनाया। कहानी चल ही रही थी कि इसी बीच में जीतन राम मांझी 2019 के चुनाव के बाद काफ़ी परेशान रहने लगे, क्योंकि उनका मकसद कामयाब नहीं हुआ था और 2019 के चुनाव ख़त्म होते ही फिर से वो नीतीश कुमार से नज़दीकियां बढ़ाने लगे और एनडीए का हिस्सा बन गए। साथ में चुनाव लड़ा 2020 का और चार सीट लेकर के आए। नीतीश कुमार के एलाई पार्टनर के रूप में थे। और जैसे ही अब पिछले ही वर्ष जब, माफ़ कीजिएगा, जब इसी वर्ष नीतीश कुमार से अलग हुए जीतन राम मांझी, तो कहा जाने लगा था कि नीतीश कुमार की बड़ी प्लानिंग है और उस प्लानिंग के तहत ही जीतन राम मांझी को एनडीए में भेज रहे हैं, जिससे कि एक दरवाज़ा जो है वो खुला रहे। लेकिन जीतन राम मांझी जिस तरह का व्यवहार कर रहे हैं और जिस तरह से बार बार नीतीश कुमार को चेकमेट कर रहे हैं, वो साफ दर्शाता है कि कहीं ना कहीं नीतीश कुमार पर भारी पड़ने लगे हैं जीतन राम मांझी। जीतन राम मांझी ने नीतीश कुमार के लिए सारा हिसाब किताब बराबर करने वाला फॉर्मूला अपना लिया है और मौका मिलते ही नीतीश कुमार का गेम पैकअप कराने की पूरी तैयारी कर ली है।
नीतीश कुमार की दिल्ली में कोई दाल नहीं गल रही है, दोनों ही खेमे से अगर बात करें तो। इसके साथ साथ जीतन राम मांझी नीतीश कुमार के शासन सुशासन को लेकर के भी अब काफ़ी हमलावर हैं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हिंदुस्तानी अवाम मोर्चा हम के संरक्षक और पूर्व मुख्यमंत्री जीतन राम मांझी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तुलना अटल बिहारी वाजपेयी से की और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया कि प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी ने जो सपना देखा था उसे पूरा करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ रहे हैं नरेंद्र मोदी। इन सारी बातों को कहते कहते अचानक से वो मूव करते हैं नीतीश कुमार के तरफ और उन्होंने कहा है कि सबको लेकर चलने में विश्वास करने वाले, भारत के विकास करने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विरुद्ध नीतीश कुमार कहीं नहीं टिकते हैं। नरेंद्र मोदी ने उनके ही पद चिन्हों पर चलने का संकल्प लिया है और चल रहे हैं। इसके साथ उन्होंने कहा कि नीतीश कुमार जाति की बात करते हैं जबकि नरेंद्र मोदी जमात की बात करते हैं। बात यहीं तक नहीं रुकी, सीधे तौर पे जीतन राम मांझी ने नीतीश कुमार को कोट करते हुए कहा कि Bihar में उनका शासन भ्रष्टाचार का बहुत बड़ा अड्डा है और सृजन घोटाला जैसा बड़ा घोटाला होता है। इतना ही नहीं, बिना घूस के कोई भी अफसर आपका कोई काम नहीं करता है। और इस बात की चर्चा दो दिन पहले भी आपने सुना होगा कि एक एमएलसी हैं, उनको लेकर के भी चर्चा चल रही थी कि जब वो फ़ोन करते हैं अधिकारी को तो अधिकारी कहते हैं कि बिना पैसे के तो होगा नहीं। खैर, ये चीज़ें चल ही रही हैं। आप भी जब रोज़मर्रा की ज़िंदगी में अधिकारियों के पास जाते होंगे तो आपको अंदाज़ा लगता होगा कि किस तरह की सरकार चल रही है। उन्होंने जिन लोगों को भ्रष्टाचारी कहा था वो जमानत पर बाहर हैं, आज उनके ही साथ रहकर नीतीश अपनी छवि को धूमिल कर रहे हैं। ये जीतन राम मांझी का कहना है और ये साफ बताता है कि कहीं ना कहीं जीतन राम मांझी ने स्पष्ट कर दिया है। नीतीश कुमार के दिल्ली यात्रा के बीच इस तरह के बयान आना कहीं ना कहीं इस बात की तरफ इशारा करता है कि जीतन राम मांझी ने एक बड़ा संकेत दिया है और ये संकेत आने वाले समय में क्या गुल खिलाता है ये देखना भी दिलचस्प होगा। लेकिन इतना तो तय है कि मौका मिलते ही जीतन राम मांझी ने नीतीश कुमार से अपना अगला पिछला सब हिसाब किताब बराबर कर लिया है।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।